विद्यूत जामवाल, भार्तिय सिनेमा के एक प्रमो कबिनेता और मार्शल आर्टिस्ट है। वे 10 दिसंबर 1980 को जम्मू और कश्मीर राज्य के एक ब्रिहस्त परिवार में जन्वे। उनके पिता का नाम जुराव और माता का नाम विमला है। विद्यूत ने अपनी शैली और कला में मार्शल आर्ट्स को शुरू से ही पसंद किया। उन्होंने बचपन से ही कुन्फू, जुजित्सू, कलारी पयट्टू और जिमनास्टिक्स टैसी विभिन कलाओं में प्रशिक्षन लिया। उन्होंने अपनी शिक्षा जम्मू और कश्मीर के जनरल जी बतालियन स्कूल में पूरी की। बाद में, उन्होंने विश्वविद्याले कॉलेज, जम्मू में एक तकनी की पगवी प्राप्त की। विद्युत ने अपना अभिने करियत 2005 में बॉलीवूट फिल्म इंसान के साथ शुरू किया। हाला कि उन्हें सबसे अधिक पहचान फिल्म, फोस्ट में विक्रम सिंग के रोल के लिए मिली। उनकी अधाकारी, एक्षन स्टन्स और फिजिकल फिटनेस की वजह से उनके बाद, विद्युत जम्वाल ने एक सीरीज ओफ एक्षन फिल्मों में महत्मपूंग भूमिकाव में काम किया। उनकी फिल्मों में शांदार एक्षन सीक्वेंसेस, पाटशाला में भारी मुकाबला और खुट के स्टन्स करने का अंदाज दर्शाय जाता है। कुछ प्रमुक फिल्में इसमें शामिल हैं, सनाक, बॉलीवूद, कमांडो और जंगली। विद्युत जामवाल को अपनी कला के लिए कई पुरसकार मिले हैं। उन्होंने इंडियन टेली विजन अकैडमी, ITA, अवार्ड में सर्वश्रेष्ट प्रमुक नेगेटिव किर्दार का पुरसकार जीता है। उन्होंने विभिन फिट्नेस पुरसकारों को भी प्राप्त किया है। इसके अलावा, विद्युत जामवाल सामाजिक कारयों में भी सक्रिय रहे है। उन्होंने एक विशेश तरीके से महिलाओं की सुरक्षा करके मामले में अपनी भूमिका निभाई है। वेदियुक जामवाल ने एक स्वतन्त मुहिम शुरू की है, जिसका नाम खुद को सनरक्षित रखे है. इस मुहिम के अंतरगत वे महिलाओं को खुदरा और स्वावलंबी बनाने के लिए अभियान चला रहे हैं. उन्होंने भी वन बॉक्सिंग टूर्नामेंट को संचालित क जिसमें महिलाओं को स्वावलंबन और आत्मरक्षा के लिए ताराशी जाती है. वेदियुक जामवाल की जीवनी में उनकी संघर्ष और मेहनत नजर आती है. उन्होंने मार्शल आर्ट्स की क्षेत्र में अपनी प्रवीनता और प्रतिभा से अपनी पहचान बनाई है. उन